केलो दोस्तों, Quantum Physics विज्ञान की इस रहस्य मय शाखा ने एक सदी से भी अधिक समय से विज्ञानिकों और आम लोगों की कलपनाओं पर कबजा कर लिया है और ब्रम्हांट के बारे में हमारी समझ को उसके सबसे बुनिया दी, स्तर पर नया आकार दिया है, साथ मिलकर, हम उन नीवों, एतिहासिक विकास, प्रमुक्व, अवधारनाओं और अभूतपूर्व प्रयोगों की गहन खोज शुरू करेंगे, जिन्होंने Quantum भौतिकी के परिद्रश्य को आकार दिया है, Quantum भौतिकी की नीव, Quantum भौतिकी, शास्त्रिय भौतिकी की सीमाओं की प्रतिक्रिया के रूप में उभरी, जिसने सदियों से ब्रम्हांट की हमारी समझ को नियंतरित किया था, इसके मूल में Quantum भौतिकी वास्तविक्ता की प्रकृति को चुनोती देती है, हमें विरुधा भासों, अनिश्चित्ता और घटनाओं से भरी दुनिया से परिचित कराती है, जो हमारे शास्त्रिय अंतरग्यान को चुनोती देती है, तरंग कंड द्वैत, Quantum भौतिकी द्वारा प्रस्तुत मूलभूत अवधारनाओं में से एक पदार्थ का तरंग कंड, द्वंद्व है, यह अवधारना बताती है कि कंड, जैसे इलेक्ट्रोन और फोटोन, प्रयोग के संदर के आधार पर तरंग समान और कंड समान दोनों व्यवहार प्रदर्शित करते हैं, यदि आप चाहें, तो एक ऐसे ब्रह्मान्ट की कल्पना करें जहां कंड एक साथ तरंगों और कंडों के रूप में व्यवहार कर सकते हैं, जो शास्त्रिय भेदों के बीच की रेखाओं को धुंढला कर सकता है, हाईजेन्बग का अनिश्चित्ता सिध्धान्त, वना हाईजेन्बग का अनिश्चित्ता सिध्धान्त, क्वांटम भौतिकी की आधार शिला है, ये दावा करता है कि कि किसी कंड की सटीक स्थिती और गती को पूर्ण सटीकता के साथ मापना है हमारे ज्ञान की यह मौलिक सीमा क्वांटम दुनिया में एक अंतरनिहित अनिश्चित्ता का परिचय देती है जो हमारे शास्त्रिय नियतिवाद को चुनौती देती है Quantum भौतिकी का एतिहासिक विकास Quantum भौतिकी की दुनिया में हमारी यात्रा उन प्रतिभाशाली दिमागों और अभूतपूर्फ प्रयोगों को श्रधानजली दिये बिना आगे नहीं बढ़ सकती जिन्होंने इसके एतिहास को आकार दिया है Max Planck और Quantum सिध्धान्त का जन्म 1900 में Max Planck ने Black Body विकिरण का अध्ययन करते समय परिमानी करण की अवधारणा पेश की उन्होंने प्रस्तावित किया कि उर्जा को अलग-अलग पैकेटों में परिमानित किया जाता है जिन्हें क्वांटा कहा जाता है इस प्रांतिकारी विचार ने Quantum सिध्धान्त की नीव रखी जिसने उर्जा के बारे में हमारी समझ को मौलिक रूप से बदल दिया एल्बर्ट आइंस्टीन और Photo Electric प्रभाव 1905 में एल्बर्ट आइंस्टीन ने Photo Electric प्रभाव की व्याख्या करके भौतिकी में क्रांति लादी उन्होंने प्रस्तावित किया कि प्रकाश में उर्जा के अलग-अलग पैकेट होते हैं जिन्हें Photon कहा जाता है इस कार्या ने प्रकाश और पदार्थ के व्यवहार के बारे में हमारी समझ को मौलिक रूप से बदल दिया नील्स बोर का परमानू मॉडल 1913 में पेश किये गए नील्स बोर के परमानू मॉडल में इलेक्ट्रोन कक्षाओं के परिमानीकरण को शामिल किया गया था, इसने हाइड्रोजन की वर्नक्रमिय रेखाओं को सफलता पूर्वक समझाया और पर्मानूओं के भीतर इलेक्ट्रोनों के क्वांटम व्यवहार को समझने में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया श्रोडिंगर तरंग समीकरण, 1926 में, इर्विन श्रोडिंगर ने तरंग समीकरण तैयार किया, जो क्वांटम यांत्रिकी में एक मौलिक समीकरण है ये समीकरन तरन कारियों के माध्यम से क्वांटम सिस्टम के व्यवहार का वर्नन करता है जिसमें एक कन की संभाव्यता वित्रण के बारे में जानकारी होती है ये क्वांटम भौतिकी का हरिदय है जो हमें क्वांटम दुनिया को समझने के लिए गनितिय धाचा प्रदान करता है। क्वांटम भौतिकी में प्रमुख अवधारनाएं, जैसे जैसे हम क्वांटम क्षेत्र में गेहराई से यात्रा करते हैं। हमें कई दिल्चस्प अवधारनाओं का सामना करना पड़ता है, जो हमारे शास्त्रिय अंतरग्यान को चुनौती देते हैं। सुपपोजिशन, क्वांटम सुपपोजिशन ये धारना है कि कन एक साथ कई अवस्थाओं में मौजूद हो सकते हैं। उदाहरन के लिए, एक इलेक्ट्रोन स्पिन अप और स्पिन डाउन अवस्थाओं के सुपपोजिशन में तब तक मौजूद रह सकता है, जब तक की उसे देखा न जाए। जिस बिंदू पर वह इनमें से किसी एक अवस्था में धह जाता है। यह अवधारना वास्तविक्ता की प्रकृती के बारे में हमारी समझ को चुनौती देती है। उल्जाव उल्जाव एक ऐसी घटना है जहां कंड इस तरह से सहसंबध हो जाते हैं की एक कंड की स्थिती आंतरेक रूप से दूसरे की स्थिती से बंधी होती है। भले ही विशाल दूरी से अलग हो। ये दूरी पर होने वाली दरावनी क्रिया जैसा की आइंस्टीन ने कहा था। क्वांटम भौतिकी के सबसे रहस्य मया पहलूँ में से एक बनी हुई है। क्वांटम टनलीग, क्वांटम टनलीग वह घटना है जहां कन उर्जा बाधाओं से गुजर सकते हैं जिनहें शास्त्रिय भौतिकी अभेद्य बताती है। ये तारों के समलन से लेकर हमारे इलेक्ट्रोनिक उपकरणों में ट्रांजिस्ट के संचालन तक विभिन प्राकृतिक प्रक्रियाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। Quantum Map and Samasya, Quantum Map Samasya Quantum Bhautiki में एक केंद्रिय दार्षनिक पहली है। यह माप किये जाने पर तरंग फंक्षन के पतन की प्रकृती पर सवाल उठाता है। और क्या अवलोकन से स्वतंत्र कोई मौलिक वस्तुनिष्ठ वास्तविक्ता मौजूद है। यह हमें अस्तित्व की प्रकृती पर विचार करने के लिए मजबूर करता है। प्रयोग जिन्होंने Quantum Bhautiki को आकार दिया। Quantum Bhautiki की कोई भी खोज उन अभूतपूर्फ प्रयोगों की जलक के बिना पूरी नहीं होगी। जिन्होंने आगे का रास्ता रोशन किया है। परिश्कृत किया गया। पदार्थ के तरंद कंद वंद्व को प्रदर्शित करता है। इससे पता चलता है कि कंदो स्लिटू से गुजने पर हस्तक्षेप पैटन प्रदर्शित कर सकते हैं। जो उनके तरंद जैसे व्यवहार की ओर इशारा करते हैं। श्रोडिंग की बिल्ली एक प्रसिद विचार प्रयोग है जो सुपपोजिशन की अवधारणा को दर्शाती है। इस परिदरश्य में एक सीलबंद बक्से के अंदर एक बिल्ली तब तक जीवित और मृत दोनू होती है जब तक कि उसे देखाना जाए। जो क्वांटम अवस्थाओं की विरोधाभासी प्रकृती पर जोड देती है। कारणाओं को चुनौती देते हुए। ये बढ़ा सकता है और हमें छोड़ सकता है। Quantum दुनिया की पेचीदगियों से विस्मया में Quantum भौतिकी के अनुप्रयोग, Quantum भौतिकी केवल सैधान्तिक चिंतन का एक अमूर्थ क्षेत्र नहीं है। इसमें ऐसे मूर्थ अनुप्रयोग हैं जो प्रौध्योगिकी और विज्ञान को बदल रहे हैं। Quantum कंप्यूटिंग Quantum कंप्यूटर में शास्त्रिय कंप्यूटर की तुलना में जटिल समस्याओं को तेजी से हल करने की क्षमता होती है। Quantum Algorithm Cryptography सामगरी विज्ञान और दवा खोज जैसे क्षेत्रों में क्रांती ला सकता है। जिससे कंप्यूटेशनल शक्ती के एक नए युग की शुरूआत हो सकती है। Quantum Teleportation एक ऐसी तक्मीक है जो उलजाव का उप्योग करके Quantum जानकारी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थाना अंतरित करने की अनुमती देती है। ये सुरक्षित संचार और Quantum Internet के विकास का वादा करता है। जहां सूचना को विशाल दूरी पर तुरंत प्रसारित किया जा सकता है। Quantum Sensing जो अपनी अविश्वस्निय सटीकता के लिए जाने जाते हैं। का उप्योग नेविगेशन और मेडिकल इमेजिंग से लेकर गुरुत्वा कर्षन तरंगों का पता लगाने। वैज्ञानिक अन्वेशन और तक्नीकी प्रगती में नई सीमाओं को खोलने तक के अनुप्रयोगों में किया जाता है। Quantum Cryptography अन्हे के बल संचार प्रणाली बनाने के लिए Quantum भौतिकी के सिध्धानतों का लाब उठाती है। किसी भी छिपकर बाते सुनने के प्रयास का पता लगाकर, ये तेजी से परस पर जोड़ी हुई दुनिया में सुरक्षित संचार सुनिश्चित करता है। चुनोतियां और भविश्य की दिशाएं, जैसे ही हम Quantum क्षेत्र के माध्यम से अपनी यात्रा समाप्त करते हैं। हमें उन चुनोतियों और रहस्यों को स्मिकार करना चाहिए जो अभी भी सामने है। Quantum गुरुत्व का एक सुसंगत सिध्धांत बनाने के लिए आइंस्टीन के सामान्य सापिक्षता के सिध्धांत के साथ Quantum यांत्रिकी का एकी करन। आधुनेक भौतिकी में एक मायावी लक्ष्य बना हुआ है। ये हमारे समय की बड़ी चुनोतियों में से एक का प्रतिनिधित्व करता है। Quantum व्याख्याएं Quantum भौतिकी विभिन व्याख्याएं प्रदान करती है। जिसमें कोपेन हेगन व्याख्या, कई दुनिया की व्याख्या और पाइलट वेव सिध्धांत शामिल है। इस बारे में बेहस की कौन सी व्याख्या सच है। भौतिक विदों और दार्षनिकों को विभाजित करती रहती है। जो क्वान्टम भौतिकी के मूल में गेहन दार्षनिक प्रशनों को उजागर करती है। व्यवहार एक क्वान्टम प्रोध्योगिकियां, जबकि क्वान्टम प्रोध्योगिकियां अपार संभावनाएं रखती है। उन्हें डीकोहेरेंस जैसी मेहत्वपूर्ण तक्नीकी चुनोतियों का भी सामना करना पड़ता है, जो क्वान्टम की स्थिर्ता को सीमित करती है। इस वीडियो क्रिएटेड बाई अभिशेक छाट्रालिय, थैंक्स फॉर वाचिंग।